जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे नक्षत्रों के राजा पुष्य नक्षत्र को प्रसन्न कर कैसे आप अपनी किस्मत चमका सकते हैं। दोस्तों, ये बहुत ही सुनहरा अवसर है। इस समय में किए गए उपाय टोटके जब तक सिद्धि साधना का एक हज़ार गुना अधिक लाभ मिलता है। दोस्तों, इसी फरवरी के महीने में गुरु पुष्य नक्षत्र का योग बनने वाला है। आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि फरवरी की किस तारीख को और इस योग का समय क्या रहेगा। दोस्तों, इस योग में अगर आप अपनी इच्छा पूर्ति के लिए उपाय करेंगे तो निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी। धन वैभव, सुख समृद्धि, सौभाग्य, पति, पुत्र, आपकी जो भी इच्छा है उसको आप यकीनन प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में गुरु पुष्य योग का विशेष महत्व है, क्योंकि यह योग अत्यंत ही शुभ फल देने वाला माना गया है। ये ज्योतिष शास्त्र के श्रेष्ठतम और दुर्लभ योगों में से एक है। आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र में ग्रहों के गुरु बृहस्पति को गुरु पुष्य नक्षत्र का देवता माना गया है। गुरुवार और पुष्य नक्षत्र के संयोग से बनने वाला यह योग बेहद शुभ है। यह योग धन वृद्धि के लिए भी काफ़ी शुभ होता है। इसलिए इस योग में किए गए उपाय निश्चित ही आपको अच्छे परिणाम देंगे। इस दिन किसी भी देवता की साधना करके आप उनकी कृपा प्राप्त कर सकते हैं। आपको बता दें कि पुष्य नक्षत्र में धन की देवी लक्ष्मी जी का अवतरण हुआ था, इसीलिए इस नक्षत्र में जो भी कार्य किया जाता है उस पर माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। इसलिए इस योग में अगर आप कोई व्यापार शुरू करते हैं तो वह व्यापार खूब फलता फूलता है। आपको बता दें कि इस योग में किसी भी तरह के शुभ कार्य किए जा सकते हैं। बस ध्यान रखें कि इस योग में विवाह करना निषेध होता है। इस योग में नया व्यापार, नई नौकरी स्टार्ट करना बेहद शुभ रहेगा। इस योग में खरीदारी करना भी बहुत शुभ होता है। दोस्तों, गुरु पुष्य नक्षत्र से कोई भी बिगड़ा हुआ काम बनाया जा सकता है। अगर आपका कोई भी काम नहीं बन रहा हो, उसमें रुकावट आ रही हो, तो आप गुरु पुष्य नक्षत्र से वह काम शीघ्र अतिशीघ्र पूर्ण कर सकते हैं।
आपको बता दें कि इस दिन भूल कर भी किसी को उधार ना दें और ना ही किसी से उधार लें। चलिए अब जानते हैं कि गुरु पुष्य नक्षत्र किस तारीख को और किस समय तक रहेगा। तो आपको बता दें कि 25 फरवरी 2021 दिन गुरुवार को गुरु पुष्य अमृत सिद्धि योग का निर्माण हो रहा है और इसकी शुरुआत 25 फरवरी की सुबह छः बजकर पचास मिनट से लेकर और इसकी समाप्ति दोपहर एक बजकर सत्रह मिनट तक होगी। तो आप इस अवसर का लाभ जरूर उठाएं और अपनी हर मनोकामना को पूर्ण करें। दोस्तों, अगर आप माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद पाना चाहते हैं तो आप इस समय लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप करें या श्री सूक्त का या फिर कनक धारा स्त्रोत का पाठ करें। इस स्त्रोत के मात्र पढ़ने और सुनने से धन धान्य की कमी नहीं रहती है। इस दिन पीपल में जल देना शुभ माना गया है। यदि आप सरकारी नौकरी या नौकरी में पदोन्नति चाहते हैं तो इस दिन से भगवान सूर्य को अर्घ देना स्टार्ट कर दें। निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। यदि आप सुख शांति चाहते हैं तो आप शिवलिंग पर दूध से अभिषेक करें या दूध में केसर मिलाकर अभिषेक करें। इससे आपकी हर मनोकामना की प्राप्ति होगी। दोस्तों, यदि किसी के विवाह में रुकावट या अड़चने आ रही हैं तो वह आज के दिन नहाने वाले पानी में हल्दी मिलाकर स्नान करे। इसके बाद एक लोटे जल में हल्दी मिलाकर सूर्य भगवान को जल अर्पित करना शुरू कर दें। इससे आपका अतिशीघ्र विवाह हो जाएगा और अच्छे जीवन साथी की भी प्राप्ति होगी। इस दिन माता लक्ष्मी को केसर युक्त खीर का भोग लगाएं। इससे धन धान्य में बरकत होती है। और अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में सदैव खुशियां बनी रहें, घर में पॉजिटिविटी रहे और घर का माहौल हमेशा खुशनुमा रहे, तो आज के दिन हल्दी से अपने मुख्य द्वार के दोनों तरफ स्वास्तिक का चिन्ह बना दें। दोस्तों, स्वास्तिक का चिन्ह शुभ और लाभ देने वाला होता है। इससे धन आपके घर की ओर आकर्षित होगा। इस दिन आप घर पर सत्यनारायण की कथा का पाठ करवाते हैं तो आपको अनंत गुना शुभ फल की प्राप्ति होगी। इस समय विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना शुभ फल देने वाला रहेगा। यदि आपको संतान की इच्छा है या आप पुत्र प्राप्ति करना चाहते हैं तो आप इस दिन से संतान गणपति स्तोत्र का पाठ ग्यारह बार करें या फिर इस दिन से संतान गोपाल मंत्र का जाप करवाएं। निश्चित ही आपको संतान सुख की प्राप्ति होगी या पुत्र प्राप्ति की इच्छा है तो वह भी जरूर पूरी होगी। इस योग में अगर आप गाय को एक आटे की लोई में गुड़ और चने की दाल रखकर खिलाते हैं तो आपके हर कष्ट दूर होंगे और सभी पापों का नाश हो जाएगा।
अगर आपका बच्चा पढ़ाई में कमज़ोर है या आपका कहना नहीं मानता है या वह किसी एग्ज़ाम या कंपटीशन की तैयारी करता है और वह उसमें सफल नहीं हो पा रहा है, तो आप गुरु पुष्य नक्षत्र में अपने बच्चे के हाथों से हल्दी या थोड़ी सी केसर भगवान विष्णु जी को चढ़वाएं और फिर उसी हल्दी या केसर का तिलक रोज अपने बच्चे के माथे पर लगाएं। निश्चित ही आपका बच्चा जीवन में सफल होगा और किसी उच्च पद को प्राप्त करेगा। दोस्तों, इस दिन दान करना भी बेहद शुभ रहेगा। दान करने से सभी कष्ट कट जाते हैं। आप इस योग में पीली चीज़ों का दान करें। पीला वस्त्र, पीले फल, हल्दी, चने की दाल, केसर, गुड़ आदि का दान आप किसी ब्राह्मण को करें। इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।